अगर आपको ये वीडियो पसंद आयते प्रीज वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें कद्दु की खटी मिटी सब्जी बनाने के लिए हापके येलो कद्दु लिया है और इसे छील के बीज निकालके अच्छे से काट लिया है और वास कर लिया है इसमें जो एट करूँगी प्याज, टमाटर, हरी मिट इसे अच्छे से चौप कर लिया है और सुखे मसाले में एट करूँगी तेजपत्ता, सुखी लाल मिट, लॉंग, इलाइची, जीरा, मेथी, सौप, सरसो और गुर्ण चूले पे मैंने फ्रेसर कुकर चरहा दिया है, इसमें सरसो तेल एट करूँगी, यलो कद्दुक की सब्जे सरसो तेल में ही स्वाधिश्ट बनती है तेल गर्म होने के बाद इसमें सुखे खारे मसाले आड़ करूँगी और दो चुटकी हिंग आड़ करूँगी और इसे अच्छे से पकने दूँगी अच्छे से पकने के बाद इसमें आड़ करूँगी चौप किये वे प्याज टमाटर एंड हरी मिर्ज और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसे थोड़ी दिर भूनना है और बीच बीच में चलाते रहना है थोड़ी दिर भूनने के बाद इसमें अट करूँगी अदर क्लासन का पेस्ट और इसे भी अच्छे से भूनूँगी थोड़ी दिर भूनने के बाद इसमें अट करूँगी मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, एंड स्वाध अनुसार नमक और थोड़ा सा पानी अट करूँगी ताकि मसाले जलेना और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें एड़ करूंगी गुड और इसे भी मिलाओंगी और इसे भी थोड़ी देर भूनना है मसाले अच्छे से भून चुके हैं गुड भी मेल्ट हो चुकी हैं इसमें एड़ करूंगी यलो कद्दू मसाले में सारे कद्दू को रख दिया है और इसे अच्छे से मिला लूँगी कद्दू को भी थोड़ी देर भूनना है और इसे बीच बीच में चलाते रहना है कद्दू को अच्छे से मैंने भून लिया है कद्धू में थोड़ा सही पानी एड़ करना है, मैं थोड़ा सही पानी एड़ कर रही हूँ इसमें एट कर रही हूँ, अमचुर पाउडर, ठोरा ज्यादा मातरा में गर्म मसला पाउडर एν लाश्ट में धनिया पत्तब इसे मिला लूँगी और रेसर कुकर को धकन से पैक कर दूँगी और 2 सीटी बजने तक इसे पकाऊंगी मैंने 2 सीटी बजने तक पका लिया है कद्दू अच्छे से पक गई है सब्जी गाड़ी हो कई है और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है रेडी है कद्दू की खटी मिठी सबजी आप इसे पूरी या फिर प्राठे के साथ खाए खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाधिश्ट होता है आप भी जरूर ट्राय करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगिए तो फ्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब् करके बेल नौटिफिकेशन अन कर दी तुम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सब तक के लिए बाइबाई